सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और बेल बटन पे भी क्लिक करिए ताकि अगली वीडियो हमारी आपके पास सबसे पहले आए हेलो फ्रेंड्स एन वेलकम टो डिफेंस डिरेक्ट एजूकेशन एस्पेरेंट्स के बीच में इंडियन आर्मी के टैट्व पॉलिसी को लेकर काफी कन्फ्यूजन है प्रॉपर टैट्व पॉलिसी ना पता होने के कारण एस्पेरेंट्स मेडिकल एग्जामिनेशन के दौरान भार हो जाते हैं तो अब सवाल आता है कि क्या आप अपनी बॉड़ी पर पर्मानेट टैट्व के साथ इंडियन आर्मी जॉइन कर सकते हो या नहीं क्या है एक्जैक्ट रूल्स पर्मानेट टैट्व को लेकर आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे इंडियन आर्मी ने 2015 में अपनी टैटू पॉलिसी को चेंज किया है और इस न्यू टैटू पॉलिसी के अकॉर्डिंग आप फोराम के इनर फेस यानी इनर साइड आफ एल्बो से लेकर रिश्ट तक टैटू बनवा सकते हो और साथ ही आपके हतेली के दूसरी साइड जिसे इंग्लिश में डॉर्सल साइड आफ दी हैंड भी बोला जाता है इन दोनों ही जगा पर आप टैटू बनवा सकते हैं पर आप इस बात का द्यान रखें कि आपका टैटू, ओफेंसिव कंटेंट, सेक्सिस्ट या रेसिस्ट ना हो अब चलिए इमेज के थुरू देख लेते हैं कि exactly आप अपने बोडी पर कहां पर टैटू बनवा सकते हैं बोडी के वो पार्ट जिनने नमबर 1, 2 & 3 से मेंशन किया गया है आप इन सभी जगा पर टैटू बनवा सकते हैं वहीं दूसरे तरफ नमबर 4, 5 & 6 से मेंशन किये गए बोडी पार्ट पर आप टैटू नहीं बनवा सकते हैं इन बताय हुए पार्ट के अलावा आप अपने किसी भी बोडी पार्ट पर टैटू नहीं बनवा सकते हैं यहाँ पर जो लोग tribal community से belong करते हैं उनको freedom दी गई है यह लोग अपने किसी भी बोडी पार्ट पर टैटू बनवा सकते हैं including face पर वो टैटू उन्ही की community को symbolize करना चाहिए और वो टैटू, offensive content, indisident figure, sexist और racist नहीं होना चाहिए तो अब इस वीडियो को मैं conclude करूँ तो आप उन body parts पर tattoo बनवा सकते हैं जिसे number 1, 2 and 3 से mention किया गया है और उसके अलावा आपके किसी और body part पर tattoo नहीं होना चाहिए यह rule left and right दोनों hands पर valid है और last में मेरा suggestion अगर आप सही में defense forces join करना चाहते हैं तो मेरी सला यहीं होगी कि आप किसी भी permanent tattoo को ना बनवाएं और अगर आपने पहले से कोई tattoo बनवा रखा है तो देखें कि वीडियो में बताय हुए guidelines को आपका tattoo follow कर रहा है या नहीं अगर नहीं तो आप laser या दूसरा कोई method से अपने tattoo को remove कर सकते हो लास्ट में एक important बात अब आप comment section में पूछो कि मैंने तो defense personal को tattoo के साथ देखा है and all तो मैं बता दूँ कि Indian army अपने policy time to time change करती है और tattoo को लेकर जो भी फिलाल guidelines हैं उन सभी को मैंने इस वीडियो में discuss कर दी है अगर फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे comment section में बताएं लाइक करें इस वीडियो को और अपने friends के साथ भी शेर करें आप Instagram पे हमें यानि defense direct education को follow कर सकते हैं ताकि आप से कोई भी defense related news, update या exam notification मिस ना हो जहिंद